हलो प्रेंज गुड मॉनी कैसे हैं आप सभी लोग आप सभी को मेरे चैनल में बहुत जल स्वागत है आ रहे हैं यहाँ पर देखिए फ्रेड अभी सुबह सुबह दे समय है मेरा ख्रेट में से मुल्ली आया है कितना सारा मीटी लगा हुआ क्योंकि फ्रेट फ्रेट पटा हुआ था इसको तोड़ लेते हैं पले धोख है तब इसके बाद कीचन में लगोंगी ने तब काफी ज्यादा मीटी लगा है अच्छा लगे तो लाइक करिये कमेंट करिया प्लीज प्लीज चैनल पर नहीं है तो चैनल के कर लिजिए सब्सक्राइब और फ्रेट मेरा मॉनी के जो है नस्ता हो गया है काफी मतलब अच्छा मुली आच्छा नहीं हुआ है इसका पाता है जो काफी बड़ा बड़ा हो गया है इसके बाद मुली उतना आच्छा नहीं बैठा है तो यहां पर देखिए इसको तोड़ लेती हुँ अच्छी वन्या थोड़ा हाला करें तो प्लीज फ्रेंट वीडियो मने ले आज थोड़ा हमारे इदर प्रेंट कम से कम पांचे दिन बाद थोड़ा थोड़ा है ना जो धूपा उगा है तो आज तो सारा काम कर दो देख प्रेंट इतना है अभी थोड़ा मतलब पटाउगा है मेरा था खाने के लिए आया है बस मांगी तो जब खरिद के क्या खाना है तरी के लिए आया है थो दूबगी तो अब खाऊंगी जब जब खाना कहांगी तो फिरेंट विडियो मने रहे तक तक मुली को धो लेती कि दो फिरेंट देखिए मूलि ध्युप हो गया है पस अभी थोड़ा-hdोड़ा क्योंकि अभी इसको छोड़ दीओं क्योंकि छीटा तो इसका उतारना ही है उपर करा चलिए बने रहे हैं तो तक दूसरा काम कर लेती काम जो गिए इसको रख देती हूं तो यहाँ सुबह में हեռी मतलब कापड़ा धोई थी क्योंकि अधोड़ा धूप हो गया है कल में कापड़ा नहीं धो पाहे थी क्योंकि एक तारिख था तो समय नहीं मिला तो फिर जो है काफी ज्यादा कापड़ा हो जाता है मैं बदमासी कर रहे हैं इधर उधर घूम रहे हैं तर देखिए यहां पर थोड़ा समय स्पीट बढ़ा दी और फिरेंड जो है ना हावा भी काफी जादा तेज बहा रहा था तो कपड़ा तो सुखेगा नहीं क्योंकि उतना ज्यादा धूप नहीं हुआ है बस थोड़ा-थोड सुखेगा इसके बाद में घर में इसको लिया के पांखा तक डाल देती हूं तब सुखता है क्योंकि मेरा लड़का लड़की के कपड़ा तो सुखना जरूरी है नहीं सुखेगा तो फिर वो पीनेंगे क्या तो तो फ्रेंड जो है कापड़ा फैला ली हूं देख और यहां पार काफी दिन से मतलब रिक्वेस्ट आ रहा था कि अपना थोड़ा च्छत के बगल का बतलब भीव देखाईए तो वीडियो में बने रहे है आद दिखाती हूं आप लोकर मैं अपना घर का बगल का भीव तो चलिए फ्रेंड में बैक केमरा से देखाती हूं अभी देख सकते हैं फ्रेंड सीवम जी हैं क्योंकि सीवम को यह बाहर के साइड मतलब छात्पेस चाहड के अदीन भर यहीं पर मतलब जो है इधर मतलब लड़का लड़की जो है इधर गाड़ी वड़ी आती है तो यह देखता है तो देख लिजे फ्रेंड मेरे घर के बाहर यह सब पेन ओड़ा है अवा उधर जो है ना उधर रोड है और काफी दीन से मतलब यह रिक्वेश्ट आ रहा था पीपी आ रही है अभी भी सीवम इसवर बैठा है पीपी के लिए अभी भी सीवम है जो पीपी के चक मतलब बर साथ को दिन में इतना जा़ा जया जो है पानी लग जाता है इतना काफी क्या बता हूं तो काफी दिन से रिक्वेश्ट के थोड़ा देख लाइए है अपने घर को बाहर करना जारा तो लीजिए देख लीजिए मेरा घर है जो गाऊं से बाहर है बाहर साइड में तो अधर में रोड है रोड तो मेरे घर से पास में ही ए गिर जाओगे अब बस यूम जी का यहीं पर दीन भर अठार आता है और उधर देखें इधर जो है खेत है और खेत में काफी ज़्याद आलू लगा हूए यहां पर जो बगैचा है इसमें काफी ज़्यादा लड़का जो है बाइड बोल पता नहीं क्या-क्या मतलब खेलते रहते हैं अभी तो नहीं है तभी तो काफी ज़्यादा तो फ्रें मिद करती हूँ आप लो मेरे घर के बगल का वीव देख ले होंगे बताना कैसा लगा अधर सिवन्या भी खेल रही है तो फ्रें काफी दिन से रिक्वेस्ट आ रहा था कि देखाईए ना थोड़ा घर का बगल का वीव देखाईए तो सोचे चलू भाई अभी छट पर आई हूँ और याद आ गया प्रें का होता है नो हमको याद नहीं आता है छट पर तो आती क्या है अतर्फ ङोड है अर्शींन्य पातानी क्या दिखा रही है और फेन छत पर आएं तो चलो आये हुं तो एक पपिता भी तूड़ लेती हूँ अहाँ पातिस तक है तो नहीं पर देखी पपीता पग्या है तोड़ लेती हूं हम नहीं तोड़ भी तो फिरेंट जो है छत पर आ गए थी पपीटा पक गया था हम नहीं देख रहे थे शीवन्या देखी कब से बोल रहे थी सुबह में बोल रहे थी ममी पपीटा पाग गया हम सचे जूट बोल रहे हैं रख दो बैटा वहां पर तो अभी आये कपड़ा पस अन्य तो अभी बोल उखी काफी ज़्यादा मेरे घर पपीता फारा हुआ है काफी ज़्यादा है है मतलब लंबाई हाइट भी काफी जदा बड़ा है और दीखने में हूँ खूप सुरत लगता है पेड़ हमको और यह देखिए यह मेरा निम के पेड़ पर सेम फ़ारा है तो काफी ज्यादा मेरे फेंट पे जो है ना लगा हुआ हैmet है तो हम लोग सेम के भी स्बजी बनाते हैं तोड़ तोड़ का अभी तो चूप ज्यादा उपर जो है हो गया है हम लोग से त सुय विटाइय नहीं रहा है उसको डांटा से तूर से हैomics यहां से देखी देखी कितना उपर मेरा सेम जो है चड़ा हुआ है कॉप ही ज्यादा उपर है न कितना उपर कोई चड़ भी नहीं पाएगा यह मेरा ही मतलब नीम का पेड़ है मेरा दुआर पर लगा हुआ है तो उसी पर सेम था तो वहीं है और बताना फ्रेंट कैसे हैं बस मेरा यह चोटा सा ही वीडियो था और देखती हूँ तपलीज वीडियो मने रही है आप लोग कहां पिप्या है असीवम के दिन पर गारी ही देखना है सुबव साम साम सुबव से लेके अब साम तक यह चछत पर ही रहता है क्योंकि इसको गारी देखना है रोड पे यह यहां पर आती है गारी तो यह देखता ही रहता है तो यहां पर फ्रेंट जो है मैं चछत से नीची आ गए थी और फ्रेंट क्या है यह देख अभी मतलब कितना मतलब सारे बारह हो रहा है और में मोर्निंग में आठ बजे मतलब जाड़ू लगाए थी और देख लीजी अभी फिलाल में दो तिन घंटा में मेरा लड़का लड़की कितना जादा कचड़ा मतलब आगन में फैला दिये हैं आज कल तो मेरा लड़का इतना जादा मतलब बदमासी कर रहा है न क्या बताएं फ्रेंट उनसे तो मैं परसान हो गई हूँ घर में इतना जादा कचड़ा फैला देता है तो देख सकते हैं आप लोग दो तीन घंटा हुआ है अभी जाड़ों लगाए हुए और आप लोग देख सकते हैं कितना ज़्यादा काचड़ा हो गया है आभी देखिए उसके हात में क्या लिया है पता नहीं किया क्या हुआ उसी से फ्रेंट जो है न आगन कोड़ता है तो देखिए वह आगन देखिए छीननी लिया है और कुछ लिया जब उनसे मैं मांगती हूं तो देता नहीं रोता है तो देख लिजिए फ्रेंड मेरा लड़का का हरकत तो चलिए फ्रेंड बाइबाइ मैं मिलती हूं अगले वीडियो में आप लोग से